नमस्कार, मैं हूं लीला, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज हम बात करेंगे रविवार को Tulsi pooja कैसे करें, भगवान के भोग के लिए तुलसी पत्ता कैसे तोड़ें, कैसी तुलसी विवाह के योग्य होती है, अगर तुलसी विवाह ना करें तो क्या Tulsi pooja कर सकते हैं, श्रृंगार की सामग्री का अर्पित कर सकते हैं, विवाह के लिए राम तुलसी होनी चाहिए या श्याम तुलसी, तुलसी की परिक्रमा कितनी करें, क्या आंवला और Tulsi pooja एक साथ कर सकते हैं, क्या शिवलिंग तुलसी में रख सकते हैं, क्या शालग्राम तुलसी में रख सकते हैं, तुलसी जी का श्रृंगार कब करना चाहिए, क्या सुबह शाम दीपक लगा सकते हैं, तुलसी जी का श्रृंगार कब करें। कार्तिक के महीने में हम ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं और माँ तुलसी की पूजा करते हैं। यह पूरा विधि विधान कार्तिक महीने में लागू होता है। कार्तिक महीने में लोग जल्दी उठते हैं, पूजा करते हैं, शालग्राम जी की पूजा करते हैं और भगवान विष्णु जी की पूजा करते हैं। पूरा कार्तिक महीना पूजा पाठ के लिए समर्पित है। इस महीने में दान, स्नान और दीपदान का भी बहुत महत्व होता है। इस महीने में पवित्र नदी में स्नान करने से, गंगा स्नान करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। अगर आप ऐसा नहीं कर सकते तो आप घर में सिंपल पानी में थोड़ी सी बूंदें गंगा जल की मिला लें और इससे भी स्नान कर सकते हैं। ऐसा करने से भी आपको विशेष फल की प्राप्ति होगी। जो लोग ब्रह्म मुहूर्त में उठते हैं और स्नान ध्यान करते हैं, पूजा पाठ करते हैं, पूजा पाठ संपन्न होने के बाद क्या हम फिर से सो सकते हैं? जी हाँ, सो सकते हैं। कार्तिक मास में तुलसी माँ की पूजा किस प्रकार करते हैं? सबसे पहले सूर्य नारायण को जल देना चाहिए, उसके बाद तुलसी माँ को जल दें, चंदन चढ़ाएं, धूप दीप लगाएं, इसके बाद आरती करें, ये सब करें। लेकिन आप माँ को श्रृंगार की सामग्री लगाएं या ना लगाएं, माँ को श्रृंगार का सामान नहीं लगाएं। ये सामान तो हमने एकादशी के दिन, जिस, जिस दिन माँ का विवाह होता है उस दिन लगाएं। अभी तो माँ को जल दें, जल देने के बाद माँ को भोग लगाएं। भोग आप किसी भी चीज़ का लगा सकते हैं। भोग लगाने के बाद माँ को चंदन अर्पित करें, उसके बाद फूल अर्पित करें, उसके बाद दीपदान करें और आरती करें। कार्तिक मास में आप सुबह सुबह पूजा करते हैं तो उस समय भी आप दीपक लगा सकते हैं, फिर आरती करें। इस तरह आप संपूर्ण पूजा विधि करें। अब बात करेंगे रविवार के दिन माँ की पूजा करें या नहीं करें। पूरे कार्तिक मास में हमें तुलसी माँ की पूजा करनी होती है, तो ऐसे में हम रविवार को तुलसी की पूजा कैसे करें?
लोग कहते हैं कि कार्तिक में रविवार मान्य नहीं होता, कार्तिक में रविवार की पूजा कर सकते हैं, परंतु कई बार मन में आता है कि ऐसा तो कभी भी नहीं होता है। ऐसे में कैसे करें रविवार को पूजा? आप रविवार को जल ना अर्पित करें और ना ही पत्ते तोड़ें, सिर्फ दीपक लगा सकते हैं। ऐसे करें रविवार को माँ तुलसी की पूजा। दीपदान कैसे किया जाता है? दीपदान का मतलब होता है दीपक जलाना। अब बात करेंगे दीपक कैसा होना चाहिए। आप एक पीतल का दीपक लाएं, आप उसे सुबह शाम साफ करके जला सकते हैं। अगर आप मिट्टी का दीपक जलाते हैं तो आप उसे सुबह शाम बदलेंगे। अच्छा है तो आप पीतल का दीपक ही लें। आप आटे का दीपक भी जला सकते हैं। आप बात करेंगे तुलसी जी का श्रृंगार कब करें। बहुत से लोग जब तुलसी लेकर आते हैं कार्तिक के पहले दिन से ही श्रृंगार कर देते हैं, चूड़ी पहना देते हैं। तो इस तरह नहीं करना चाहिए। कहा जाता है कि एकादशी के दिन जब उनका शालग्राम जी के साथ विवाह होगा तभी उनको श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें। अगर आप पहले ही चुनरी चढ़ा देते हैं, मौली कलावा बांध देते हैं तो कोई बात नहीं, चिंता ना करें, परेशान ना हो। वो तो तुलसी माँ है, उन्हें हम कभी भी चुनरी चढ़ा सकते हैं, आपको कोई दोष नहीं लगेगा। जब आप विवाह करवाते हैं तो आप एकादशी के दिन सामग्री अर्पित करें। अगर आप विवाह नहीं भी करवाते तो भी आप एकादशी के दिन विधिवत पूजा करें और श्रृंगार की सामग्री अर्पित करें और बाद में श्रृंगार की सामग्री का सामान किसी ब्राह्मण को दान में दें। एकादशी के दिन जब हम पूजा करेंगे और शालग्राम जी के साथ विवाह संपन्न कराएंगे, के बाद उसको हम दान कर देंगे। जिस तुलसी की हम पूजा कर रहे हैं, क्या उस तुलसी के पत्ते तोड़ सकते हैं कि नहीं तोड़ सकते? जिस तुलसी की हम पूजा करते हैं उस तुलसी के पत्ते नहीं तोड़ सकते। तो जब हमें भगवान विष्णु जी को या ठाकुर जी को भोग लगाएंगे तो हमें तुलसी चाहिए होगी, तो इसलिए हम अलग से तुलसी रखनी चाहिए। उस तुलसी से हम पत्ते तोड़ सकते हैं। जिस तुलसी की आप पूजा नहीं कर रहे उस तुलसी के पत्ते आप तोड़ सकते हैं और भगवान जी को भोग लगा सकते हैं। अगर आपके घर में एक ही तुलसी है तो आप क्या करेंगे? भगवान का भोग कैसे लगाएं? ऐसे में जो तुलसी के गमले में पत्ते गिरे हैं उन पत्तों को आप उठाएं और भगवान को भोग लगाएं। भगवान ऐसा भोग भी स्वीकार करते हैं। आप बात करेंगे आप कितनी तुलसी लगाएं। आप एक से अधिक तुलसी लगा सकते हैं, जितनी तुलसी ज़्यादा होगी उतना ही अच्छा होगा।
तुलसी की परिक्रमा कितनी करें? आप तुलसी की तीन परिक्रमा करें। अगर आपके पास इतनी जगह नहीं है कि आप परिक्रमा कर सकें तो आप जहाँ पर खड़े हैं, वहाँ ही तीन बार घूमकर परिक्रमा कर सकते हैं। आप बात करेंगे विवाह के लिए राम तुलसी हो या श्याम तुलसी, किस तुलसी का विवाह करें आप? आप किसी भी तुलसी का विवाह कर सकते हैं, बस तुलसी होनी चाहिए। तुलसी जी के साथ क्या आंवले की पूजा कर सकते हैं? जी हाँ, आप तुलसी जी के साथ आप आंवले की पूजा कर सकते हैं। तुलसी के गमले के साथ आप आंवले का गमला भी रख सकते हैं। दोनों की पूजा एक साथ कर सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको विशेष पुण्य फल की प्राप्ति होगी। अगर आप तुलसी और आंवले की पूजा एक साथ करते हैं तो आप समझें कि हम भगवान विष्णु जी और, और माँ लक्ष्मी जी की पूजा एक साथ कर रहे हैं। तुलसी में शिवलिंग रखे या नहीं? आप शिवलिंग तुलसी में ना रखें, शिवलिंग तुलसी में है उसकी जगह बदलकर किसी और जगह पर रख दें। क्या तुलसी में शालग्राम रख सकते हैं? जी हाँ, रख सकते हैं। कार्तिक के महीने में आप शालग्राम तुलसी में रख सकते हैं, हमेशा के लिए ना रखें। जब भी आपने पूजा करनी हो तो आप तुलसी के पास ले जाकर पूजा कर सकते हैं। उसके बाद आप मंदिर में ही स्थापित करें। आप बात करेंगे विवाह के लिए तुलसी कैसी होनी चाहिए। तुलसी विवाह के लिए हमें जो तुलसी चाहिए होती है वो ऐसी तुलसी होनी चाहिए जो बिल्कुल छोटी सी हो, जिसमें बीज ना लगे हों, फूल ना लगे हों, ऐसी तुलसी लानी चाहिए। क्या आप सुबह शाम दीपक लगा सकते हैं? जी हाँ, सुबह शाम दीपक लगा सकते हैं। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठें, स्नान करें, शुद्ध वस्त्र पहनें, पूजा पाठ संपन्न करें, Tulsi pooja करें और सूर्योदय से पहले पहले आप दीपक लगा दें। सूर्योदय के बाद आप दीपक ना लगाएं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.